सर्जिकल स्ट्राइक की दूसरी वर्षगाट पर रास्ट मना रहा है पराकरम प्रभ परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जोद्पुर में श्रसस्त्र सेनाव की प्रधर्चनी का किया अवलोकन अयोध्या विवात से जुड़े मामले में सुप्रेम कोट की तीन सदस्य पीट ने मस्जिद इसलाम का अभिन हिस्सा है या नहीं इस वाद को स्वविधान पीट को भेजने से किया इनकार कहा आयोध्या मामले से इसका नहीं है संबंद। सुप्रेम कोट ने विहवा है तरसंबंदों को अपराद मानने वाली धाराद 497 को किया अस्वविधाने करार कोट ने कहा इस सोच को खत्म करने का वक्त आ गया है कि पती ही महिला का स्वामी है एशिया कप में अजय भारती टीम का आज फाइनल में बांगला देश के साथ होगा मकाबला सुपर फोर में पाकिस्तान को हरा कर बांगला देश पहुँचा है फाइनल में नमस्कार आए देखते हैं मेरे साथ इन समाचारों को विस्तार से शस्तर बलों के साहस पराकरम और बलिदान को सलाम करते हुए देश भर में आज से 30 सितंबर तक पराकरम पर्व का आयोजिन किया जा रहा है सर्ज कर स्टारिक की दूसरी वर्श कारट पर प्रधान मंस्तरी नरेंधर मुधी जोध पूर के कॉंकारवार मेमोरियल पर देश के लिए कुरबान होने वाले वीर शहीदों को शद धान जली दी पराक्रम दिवस के रूप में आज़ित होने वाले कारक्रम में रक्षा मंतरी निर्मला सीतारमंड सहे तीनों सेना, जल, थल और वाई सेना के चीफ भी शामिल होंगे परदान मंतरी नरेंदर मोदी जोदपूर में पराक्रम पर्व के अफसर पर सेना के आधूनी कुपकरणों को दर्शातिय का वलोकन कर रहे हैं जहां उनको सेना ने गार्ड आफ आफ आनर दिया देश भर में क्यावन शहरों के तिरपन जगहों पर सेना के जवानों के पाराक्रम पर फोकस करते हुए काईकार करम आयोजित किये जाएंगे रक्षा मंतरी निर्मला सीतारमन इंडिया गेट पर पर पराक्रम पर फकाउद घाटन करेंगी और वहां बच्चों से समवाद करेंगी तीन दिन दोग चलने वाले सेना की ओर से सर्जिकल स्टाइक के द्रश जारी किये गए हैं जिन में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि किस तरह से आतंगवादियों का लांचिंग पैड भारती सेना ने एलोसी पारकर के खत्म किया और टरेरिस्ट लांच पैड है यानि जहां पर आतंगवादी रहते हैं सीमा के उस पार और वह सीमा पार करके कश्मीर में आते हैं और काश्मीर में आतंग फैलाते हैं अयुद्ध्य विवाद से जुड़े मामले में सुप्रेम कोट ने गुरुवार को एक एहम फैसला सुनाया सुप्रेम कोट की तीन सदस्य पीट ने मसजिद इसलाम का अभिन्हंग है या नहीं इस मामले को पांच सदस्य सम्वधान पीट के पास भेजने से इंकार कर दिया कोट ने कहा कि पहले आए इस फैसले की कोई प्रासंगिकता नहीं है कोट ने यहा भी कहा कि दीवानी वाद का फैसला सबूतों के आधार पर होना चाहिए कोट के फैसले के बाद राम जन्म भूमी बाबरी मस्जिद विवाद की सुनवाई का रास्ता साफ हो गया इस मामले के सुनवाई अब 9 अक्टोबर को होगी दीवानी वाद का फैसला सबूतों के आधार पर होना चाहिए और पहले आए फैसले की यहां कोई प्रासंगिकता नहीं है देखना होगा कि 1994 में पांस अदसी पीछ ने किस संदर्ब में फैसला दिया था मौझूदा मामले में 1994 का फैसला प्रासंगिक नहीं है क्योंकि वो निर्णे भूमी अधिकरहन के संबन्द में सुनाया गया था गौर तलब है कि शीर्शा दालत ने 1994 के फैसले में टिपणी की थी कि मस्जिद में ही नमास पढ़ना इसलाम का भिननंग नहीं है हाला कि गुरुवार को नियामूर्ती ऐस अब्दुल नजीर ने अपने फैसले में पीट के अन्य दो सदस्यों से इत्फाक नहीं रखा उनका कहना है कि मस्जिद इसलाम का भिननंग है इस विशे पर फैसला धार्मिक आस्था को ध्यान में रखते हुए होना चाहिए दो अक्टूबर को सेवा निव्रित हो रहे हैं विवाद से जुड़े तमाम पक्षों ने फैसले का स्वागत किया है राष्ट्रे स्वाम सेवक संग ने फैसले का स्वागत करते हुए उम्मी जताई है इस मामले में जल से जल्ट मुकदमे का नयायोचित निर्ने होगा यह मुद्दा उस वक्त उठा जब प्रधान नयायधीश दीपक मिश्रा की अध्यक्षता वाली तीन सदस्य खंड़ पीट आयुद्धिया मामले में 2010 के इलहबाद उचिन्याले के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई कर रही थी इलहबाद उचिन्याले ने रामजन भूमी बाबरी मस्जद जमीन विवाद पर अपने फैसले में जमीन को तीन हिस्सों में बाट दिया था इस निर्णे के खिलाफ ही याचिकाओं दाखिल हुई थी जिसके दौरान ये मुद्दा सामने आया अब ये मामला साफ हो जाने के बाद सभी पक्षों की अपीलों पर 29 अक्टूबर को सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को एक बहुत एहम फैसला सुनाया और पुरातन काली इन माना कोर्ट ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि सोच को खत्म किया जाए कि पती महिला का स्वामी है राजपल रामना एक और मुख्य मंत्री योगी आदे तिनात ने कल पूर पुर्पुर्धान मंत्री स्वर्गिय लाल बहादूर शास्त्री के पैत्रक आवास को संग्रहाले के रूप में राष्ट को समर्पित किया इस अफसर पर पूर्पुर्धान मंत्री लाल बहादूर शास्त्री एवं उनकी पतनी ललिता शास्त्री की प्रत्मा का भी अनावरन किया गया इस अफसर पर देश के चिकित स्वास्था मंत्री एवं शास्त्री जी के नाती सिधार्थ नात सिंग भी उपस्तित थे इस अफसर पर मुख्य मंत्री ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि रामनगर और सामने घाट को जोड़ने वाले पुल का नामकरण लाल भादुर शास्त्री के नाम पर किये जाने पर जल्द विचार कर कारवाई की जाएगी इस देश के दितिया ये सफसी प्रतान मंत्री के रूप में जन्होंने इस देश को ये गौरव साधी नित्रत दिया प्रतान मत्री जी की पेड़ा से और सरदे सास्त्री जी के परिवार जनों के भाकरा पर यहां पर सरदे सास्त्री जी का इस पैट्रिक भवन उनके इस मारक की रूप में आज यहां पर लोकारपन का कारिक्ष्ण संपन्न हुआ है जिस्थी एक पेड़ाजाई केंदर के रूप में सदिव मारक गर्षक के रूप में रहेगा हम इसके लिए कॉर्पस फंड बनाएंगे जिससे अनुवरत रूप से इस मारक को आगे बढ़ाया जातार जाने के ग्योस्ता बनाएंगे इलहाबाद हाई कोट ने वेंडिंग जोन पर सुनवाई करते हुए वेंडरों का भी भरन पोशन करने के लिए मिलना चाहिए यह उनका अधिकार है नोईडा अथार्टी को फटकार लगाते हुए कोट ने कहा कि शासना देश के चार वर्ष बीच जाने के बाद भी जिले में कोई कारे नहीं हुआ नया मुर्ती मनोच कुमार गुपता ने याची शाम कुमार गुपता एवम अन्न की याचका पर दिया शासना देश के बावजूद दुकांदारों को लगातार पर शासन पर ताड़ित की अरता है कोट को याची अधिवकता ने बताया कि पूरूब में भी माननी ने आया लेका आदेश है वेंडिंग जून बनाने का लेकिन अब तक जमीन पर कोई कारे अधिकारी दौरा नहीं किया गया जिस पर कोट ने कहा कि पटरी दुकांदारों को इस्थाई करें जिससे वेंडर अपनी रोटी रोटी कमा का परिवार का भर अनपोशन कर सकें और वेंडरों को बेवजह परिशान ना करें प्रशासन कोट ने से कहा कि बेंडरों का भी भरन पोशन करने के लिए उन्हें मिलना चाहिए यह जगा उनका अधिकार है करें तो अब चुकी स्कीम को पालन ये लोग करनी रहे हैं और खास्तों से जब आक्ट में प्राविजन है कि करेगा ना ही कोई निवड़ा चार्टी के लोग करेंगे बावजूद उसके ये लोग जब बहाँ पर आक्ट के खिलाप कार कर रहे थे तो यहां माननी उचे नियाले में हम लोगों ने कंटम दाकिल किया क्योंकि माननी नियाले के आदेश के बावजूद भी ना तो बेंडिंग जोन बनाया जा रहा था ना ही इसका अडेंटिफिकेशन हो रहा था ना ही जो छोटे दुकान दार थे नहीं लाइसन्स देने के प्रिख्या परालम हुई हमारी बेंडि जोन के लिए मांग है कि जब 2014 में हमारा एक पास हो गया है तो हमें जगह पर्वाइड करके दे दी जाया है लाइसन्स दे दिया जाया है और हम लोगज पूट लेकर लाइसन्स बनवा रखा हूं तब भी हमको दिया नहीं जा रहा है सिप कागच पर कलम चल कि हमने बना दिया है तो वहां पर ऐसी कोई चीज नहीं है सिर्फ वहां पर हम लोगों को हटाकर नहीं अपने ही रिष्टेदार हो घर वालों को ही इस्ताफित करना चाहते हैं वेश्व परवटन दिवस के अफसर पर परवटन भावर में टूरिजम and the digital transformation करकम का आयोजन किया गया जिसकी अध्क्षता परवटन मंत्री रीता भुगणा जोशी ने की इस अफसर पर रीता भुगणा जोशी ने कहा कि डिजिटालाइजेशन की मदर से परवटन के खेटर को काफी फायदा मिला है उन्होंने कहा कि डिजिटलाइजेशन के विज़े से जिंदगी कितनी आसान हो गई है जिसकी विज़े से परेटन में कार्मी क्रूप से बढ़ात्री हो रही है और अब परेटन में काफी रोजगार की बहुत हम आगे बढ़े हैं और डिजिटलाइजेशन का यह युग है इसकी थीम भी अपकी यह दी गई है कि कैसे हम डिजिटलाइजेशन का इस्तमाल करते हुए और अपने परेटन को आगे बढ़ाएं देखिए उत्तर प्रदेश में भंडार है परेटन स्थलों का चाहे वो किसी तरह का चाहे वो धार्मे को आध्यात्मे को अत्वा वो प्राकृतिक हो या एतिहासिक हो या वियंजनों का हो या पिर क्यों ना वेलनेस का और हेल्थ का स्वास्त का टूरिजम हो सब कुछ है लेकिन दुर्भागयवश्ट पिछले 15-20 सवर्शों में परेटन को हमेशा हाश्य पर रखा गया लेकिन जब से उतर प्रदेश में योगी सरकार आई और नरेंदर मोदी जी जो प्रद चस्पी उतर पिदेश के परेटन में बढ़ी हैं जहांसी में कौशल विकास योजना के अंतरगत प्रसिक्षित बेरुजगार युवाओं को नौकरी मिलने से चाठ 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 रहें अपने परिवार में सहीयोग प्रदान कर घर परिवार की मदद करने की बात करते हैं नौकरी प्राप्त करने वाले सबी चाठ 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 रहें विकास योजना वर्श्रम से वर मंत्रा ले और प्रदान मंत्री को धन्यवाद दे रहें हैं नौकरी प्राप्तकर ने युवाओं का कहना है कि शुरुआत थोड़े से ही मगर शुरुआत तो हुई आगे बढ़ने के भविश में उनके लिए अच्छे अफ़सर खुल गए जहां से मंडल में हाल ही में कौशल विकास के जरीए तकनी के प्रस्टिक्शन प्राप्तकर युवाओं को कौशल विकास और सेवा यूजन विभाग द्वारा हजारे लोगों को रोजगार मिल रहा है न बहुत खुशी है लेकिन अब इस लिए तो अबी शुरूबात हुई लेकिन धो जो और भी बढ़ सकते हैं लेकिन बहुत खुसुमें और आगे rate मुझे यह अपसर मिला है लेकर हम सूचते और भी आगे लोग को मिले और वसकि इसलिए तैंक्यू में अपनी मैम को और जिनोन सरनों दिया मंत का कुर्स का और इससे मुझे मैंने कुर्स किया जहां से बहां बहुत अच्छी श्टडी किया मनलब पड़ाई की जाती है महां एक भी रुपे नहीं लगी हुए मैं बहुत ही करीफ हैमिली से हूँ मेरे पाप अमी है तो अपने पैसे से नहीं करा सकते हैं इसलिए कोशल विकाश के द्वारा से मैंने जो किया है से में बहुत ही मदद मूती मिलेगी आगे बढ़ इससे में आगे बढ़ूंगी तो मैंने अप्लाए किया और मेरा सेलेक्शन हुआ है इसमें और धन्वाद करते हूं लोगों का यहां जोब लेगी पहले लोग जोब के लिए खुद जाते थे अब सरकार खुद जोब लाग रही है हम लोगों के पास तो अम लोगों के लिए यह बहुत खुशी की बात है कि हम लोगों को जाब स्लेक्शन हो रहा है माननी असान साच छोटे लाल खारवार और साथ विदायक सदर भूपेश चौबे ने किया वारानसी के राधास्वामी के सोन भदर के जन जीवन की फोटो के लिए पचास हजार का दुती पुरुसकार एबं आयाईटी बियाच्यू के छातर सागर सकसेना को मंगेशन नात तस्वीर के लिए पचीस हजार रुपे का तरती पुरुसकार प्रदान किया गया इस प्रतोगता में देश के विभिन्न भागों से दिल्ली, जैपूर, मुंबाई, चेन, वारानसी, कोलकाता, आदिस्या, प्रतिव भागयों ने भाग लिया फरुकाबा जनपत के अनेक स्थान पौराने के वं एतिहासिक महत्त के हैं जनपत की टाउन एरिया कंपिल में चारो यूगों, सत्य यूग, त्रेता यूग, द्रापर यूग व्या वर्तमान कल्यूग के निशानिया है इसी तरह बाद धर्मावलंबियों का मुकेतिर्थ संकीसा भी यही हैं जहां पर अनेक बाद देशों ने अनेक संदर बाद मंदर भी बना कर संकीसा को एक नया रूप दिया है यहां पर बाद धर्मगरू दलाईलामा भी आ चुके हैं तथा विदेशी सेलानियों का साल भर आना जाना लगा रहता है शरंगरिशी का आश्रम मुस्लिम संत मख्दूम शेखबर राकशा की दरगा नीम करोरी में बाबा लक्षमन अदास का धाम भी धार्मिक परिटन के लिए जाने जाते हैं फरूखाबाद की पौराणिक नगरे कपिल दुरूपद राजी की राज़धानी वा महा भारत की दुरौपरती जनमस्थान दुरौपरती कुंड सहित भगवान राम के भाई शत्रुगं दौरा इस्थापित शंकरजी का मंदर मुगल बादशा औरंग जेब दौरा बनव सबी जनपद वासियों को इसकी मेरी शुब कामना है और परूखाबाद जनपद का एक अपना ही अनुखा और अदबुत स्थान है अगर हम परेटिन की बात करें तो गंगा नदी के किनारे स्थित इस जनपद में मैं बताना चाहूं में कि इसमें जो घाट है उनका एक तो अपना ही अतिहासिक भी महत हो है और अभी तो जो कारे चल रहे हैं जैसे घाट निर्मान का सुधिवी करन का कई पांचान घाट पर जो निर्मान का कारे चल रहा है वो भी परेटिन को और आगे ले जाएगा परेटिन के मतलब दिश्टी कौन से जनपद को और आगे ले ज और संकिसा का अपना ही एक महतु है और आती हासी पुरान एक महतु रहा है एशिया कप में अजय रहने वाली भारती टीम का आज फाइनल में सामना बंगलादेश चे होगा भारत ग्रुप दोर में सिर्श पर रहा जबकि सुपरफोर टीम में पाकस्तान को बंगलादेश ने हराया जबकि अफगानिस्तान के साथ भारती टीम का मकाबला टाई रहा वहीं बांगला देश की बात करें तो टीम ने सुपर फोर में पाकस्तान को हरा कर फाइनल में जगा बनाई है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट सच भारत अभियान के अंतरगत करनौस जिले को खुले में सौच मुक्त घोशित किया गया है 2012 बेसलाइन सर्वे के अनुसार जिले को दो लाग पांच हजार सौचाले का निर्माड का लक्ष दिया गया था जिसके साब पेक्शे 85.42 फीसद शौचाले की फोटो एप प्रूव्ट के बाद जिले को खुले में सौच मुक्त की घोशित की गई लगभग 17 लाग की अबादी वाले कन्नोज जिले को प्रदेश में शौचाले निर्माड में 11 इस्थान मिला के कारण जिले को खुले में सौच मुक्त को खुशित कर दिया गया कुछ मैसेज देना चाहेंगे उन लोग को जिनके सोचाले बन गए हैं प्रियोग करें एक पहल जो मानित जानमंत्री जी द्वारा शुरू करी गई थी उसको सफल बनाने में सभी लोग एक जोड़ों करके एक ताकत बनके उम्रे हैं और इसको बहुत उचाई तक लेकर के कर दो कि जितना भी सोचाले बनाए गए हैं उनका प्रियोग करें और इस और इस और मेरा समाच है उसको भी मारियों से उत्रह तरह की विमारिया होती हैं खोले दासलाख ukri प्रधान मंतरी जंधनियो जना के 10.5-10.5 खातों में 75-80 करून रुपए जमा हो चुके हैं इस योजना के तहट आज भी बैंकों में खाता खुलवाने के लिए बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं अगरणी बैंक प्रबंधक विजय कुमार सिंग ने बताया कि आगरा जनपत में 2015 से लेकर 18 तक करीब 10.5 लाग खाते जन्धन योजना के तहट खुले गए हैं उने बताया कि प्रधान मंतरी जन्धन योजना प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी द्वारा शुरू की गई है जिसमें मूल परिवर्तन हुआ है जिसमें पहले बैंक में खाता खुलवाने के लिए 1000 रुपए और समय लगता था लेकिन अब गाउं में कैंप लगा कर बैंक द्वारा जन्धन योजना के तहट खाते खुले जा रहे हैं अब कोई भी गरीब बिना इलाज के वंचित नहीं रह पाएगा पुर्धान मंतरी द्वारा 23 सितंबर को लांच हुई आईशमान भारत जन्योजना योजना के तहट अब करीब परिवारों को लाब मिलना शुरू हो गया है आईशमान भारत योजना के तहट शाजहापूर निवासी हरीशंकर पुत्र छोटेलाल को बरेली मंडल के पहले मरीज के तहट मुक्चिकितसा का लाब में लहा है बारा वश्य हरीशंकर को पेट में इंफेक्शन होने के कारण SRMS हास्पिटल के डाक्टर अनीता कुमारी ने टी बी बताया और उसका इलाज कल से शुरू कर दिया गया है इस योजना के तहट परिवार को पांच लाख रुपए कर निशल्क इलाज मिल सकेगा जो आईशमान भारत प्रधान मंतरी जन आरियोग योजना के सूची बदसरकारी एवमनीजी अस्पताल में इलाज करा सकते हैं इस योजना के तहट सिकेंडरी, टैशनरी, कैंसर और हर्दैगाट जैसी 1350 बिमारियों को शामिल किया गया है जिनका उपचार किया जा सकेगा, इलाज के दोरां दवा, जाँच और एक से पूरी तरहने शुर्क रहेंगे प्रधान मतरी दोरा शुरू की गई योजना में, बरेली के सवादो लाख लोगों को इसमें शामिल किया गया है इस योजना का लाप पाने वाले हरी शंकर के पिता चोटे लान ने बताया कि सरकार की योजना के तहट बच्चे का इलाज किया जा रहा है, जिसमें सभी जांचे निशुर्क की गई है खर्बों में आगे बढ़ते हैं और सोन भदर जैसे प्रदेश के दूर दराज और पिछले जिलों में रहने वाली ग्रहनियां अब उजला योजना के माध्धम से जीवन में आए बतलाव के कारण पधान मंत्री को दौाएं देते नहीं थकती एक दौर था जब घर में इंधन गैस का होना एक स्टेटट सिंबल हुआ करता था किन्तु प्रदान मंत्री की गरीबों के प्रती सोंच ने उजला योजना के माध्धम से स्टेटट सिंबल को निस्ट कर दिया लगबख पूरी उम्र धुमे में गुजार देने वाली चियोपन गाव की साथ वर्षिये हीरा देवी ने बताया कि पूरी जिंदगी धुमे में गुजर गई भला हो प्रदान मंत्री का जिन्होंने हमें गैस उपलंद कराया अब हमें और कुछ नहीं चाहिए चालिस वर्षिये लक्षमी देवी गैस पाकर काफी खुश है और उनका मानना है कि अब वो बरतन भी मेले नहीं होते और समय तो बचता ही है साथ ही जब जरूरत होती है तब कुछ भी बन जाता है ग्रामी नंचलों की बहुए ने तो अजवरा योजना को अपने बच्चों के पढ़ाय लिखाए और उनके समय से स्कूल जाने से ही जोड़ कर देखती है चोपन गाओं की ही 25 वर्षी रूबी ने बताया कि सबसे बड़ा फायदा तो हमें बच्चों के पढ़ाई को लेकर हुआ जिने समय पर भूजन उपलब्द करा कर स्कूल भेज रहे हैं बच्चे में बच्चे भी रोते थे गैस मिलने से हमें कोई दिक्कत नहीं है हम गैस पर जल्डी खाना बना लेते हैं और बच्चे भी स्कूल जाते हैं सेमर गाव की 24 वर्ष ये रुकसाना कहती हैं कि गैस मिल जाने से समय से काफी बचात हो गई समय पर बच्चों का स्कूल भेजना और पढ़ाई के साथ घर में बज़र्गों और बच्चों का धुमें से निजात सबसे बड़ी सिवधा है भारस सरकार देश भर में सड़कों के निर्मार और चोड़ी करण पर विश्यश ध्यान दे रही है जिस स्यावा गवन में सुगत अजाम से मुक्ति मिल सके और विकास के नाय आयाम गढ़े जा सके भदोई जिले के गुजरने वाली निशनल हाईवे टू को सिक्स लेन का बनाया जा रहा है और इस सिक्स लेन से जुडने वाली लिंक रोट का भी चोरी करण किया जा रहा है तेरी से बनाय इन सड़कों से जहां आम आदमी में खुशी का माहौल है वहीं इन सड़कों के बन जाने से नगरक शेतर वागाओं के विकास में तेज़ी आएगी सिक्स लेन से जुडने वाली वाहिदा नगर से सुरेया वा तक बाइस क्लोमीटर लंबे लिंक रोट का चोरी करण भी तेज़ी से किया जा रहा है इस लिंक लोट के चौरी करण से दुरगागंच, अभाली, सुरियावा जैसे मुखे बाजार के व्यापारीवा किसान वाराड़सील आबाद शहर से जुड़ जाएंगे जिससे व्यापारीवा किसानों को काफी फायदा होगा वाहिदा नगर तिरा है कि निवासीग विकिसान कमलेश मौर्या ने वाहिदा नगर से सुरियावा तक 22 किलोमेटर तक केजी से हो रहे है चौरी करणों को लेकर कहा किस लिंक रोट का सिक्स लेन से जुड़ जाने से किसानों को अपनी फासल मंडी तक पहुँच ले जाने में काफी सुवधा होगी प्रदेश में पिछले तीन महीने से सक्रिय मानसून अब विदाई की तयारी में है इसके साथ ही सरदी का मौसम अपने पाँपसार ने शुरू करेगा प्रदेश की मौसम में देशक जीपी गुपता ने बताया कि दक्षिनी पश्चिम मानसून की विदाई हरियाना प्राजस्तान और दिली से शुरू होती है इसके बाद यूपी की बारी आती है उन्होंने बताया कि प्रदेश में रात के ताप पान में गिरावाट आएगी और सरदी वाली रातों का सिलसला शुरू होगा प्रदेश में दिन का अधिकतम ताप मान बाइस से 37 डिग्री से लसियर और रात का तूरू ताप मान बाइस से 26 डिग्री से लसियर रहेगा मासम विभाग के ताज़ा आकड़ों की माने तो पहले जियून से 22 सितंबर के बीच प्रदेश में 7.1 मिली मीटर बारिश हुई जो सामान बारिश का 93 फीशद था प्रदेश के 75 जिलों में 16 जिलों में सामाने से अधिक यानी 120 प्रतिशद 32 जिलों में सामाने यानी 80 से 120 फ फिर से देख लेते हैं सरज के लिस्ट्राइक की दूसरी वर्षगाट पर रास्ट मना रहा है पर आकरम पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जोदपुर में 16 सेनाओं की प्रदर्शनी का किया आवलोकन आयोध्या विवाद से जुड़े मामले में सुप्रेम कोर्ट की तीन सदस्य पीट ने मस्जिद इसलाम का अभेने हिस्सा है या नहीं इस वाद को समयधान पीट को भेजने से किया इंकार कहा आयोध्या मामले से इसका संबंध नहीं एशिया कप में अजय भारती टीम का आज फाइनल में बांगला देश के साथ होगा मकाबला सुपर फोर में पाकिस्तान को हरा कर बांगला देश पहुँचा है फाइनल में इसे के साथ समझारे ही खत्म होते हैं मुझे दीज़े इजासत नमस्का झाल